Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Masala matar paneer recipe. तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे गैस पे रख लिया है एक पैन और एक टेबल स्पून इसमें मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। तो जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हमने इसमें एक हरी मिर्च डाल देनी है काट के। तो यहाँ पे ले लेने हैं प्याज और इनको रफली चॉप करना है। दो बड़े साइज़ के प्याज हमने यहाँ पे लिए हैं। सात आठ कलियाँ लहसुन की ले ली हैं और दो छोटे पीसेस अदरक के ले लिए हैं। तो इन सबको हमने अब भूनना है और तब तक भूनना है जब तक कि हमारे प्याज का कलर चेंज नहीं हो जाता। तो ये देखिए, हमने इनको कुछ देर फ्राई कर लिया है। हमारे जो प्याज हैं, उनका कलर लाइट ब्राउन हो चुका है। तो अब हमने यहाँ पे ऐड करने हैं इसमें टमाटर, जिनको कि हमने थोड़े बड़े पीसेस में काट लिया है और इन सबको भी हमने अच्छे से कुछ देर फ्राई करना है। अब हमने इसमें ढक्कन लगा देना है और लो फ्लेम पे इसको पाँच मिनट के लिए कुक करना है ताकि जो हमारे टमाटर है वो सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए, पाँच मिनट बाद जब हमने खोल के देखा तो हमारे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हमने यहाँ पे ऑफ़ कर देनी है गैस की फ्लेम और ये जो हमारा मिक्सचर है इसको हमने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। और इस मिक्सचर को कुछ देर ठंडा होने के बाद हमने इस तरह का पेस्ट बना लेना है मिक्सी में चलाकर। अब हमने गैस पे रखनी है एक और कढ़ाई, उसमें ले लेने हैं दो टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल। आप चाहें तो जो कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हैं उसका यूज़ करें। तो जब हमारा तेल गर्म हो जाए तो हमने इसमें डालना है ज़ीरा, एक हरी मिर्च, एक तेज पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी, एक बड़ी इलायची, तीन चार लौंग, एक दो काली मिर्च। अब हमने इसमें ऐड करना है जो पेस्ट हमने बना के रखा हुआ था। थोड़ी देर आप इस पेस्ट को तड़के के साथ मिक्स करके चला लें, थोड़ी देर फ्राई होने दें इसको। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। यहाँ पे हमने लिए हैं हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून कश्मीरी मिर्च। ये हमने थोड़ी कलर के लिए ऐड करी है। नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें।
तो अब हमने मसालों को अच्छी तरह फ्राई कर लेना है और ये सब हमने लो फ्लेम पे करना है। तो जब तक मसालों में से तेल अलग नहीं हो जाता, तब तक हमने इसको लगातार इस तरह चलाते हुए लो हीट पे कुक करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मसालों ने हमारे तेल छोड़ दिया है। तो अब हमने इसमें ऐड करना है हरी मटर और मटर को हमने मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आप इसमें ढक्कन लगा दें और लो फ्लेम पे इसको कम से कम पाँच मिनट के लिए पकने दें। पाँच मिनट हो चुके हैं इसको कुक होते हुए। तो ये देखिए, मटर हमारी लगभग पक चुकी है। तो इस टाइम पे हमने अब इसमें ऐड करने हैं पनीर और ये पनीर मैंने लगभग 200 ग्राम्स के करीब ली है। पनीर को भी हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और कुछ देर तक इसको हमने फिर से लो हीट पे कुक करना है। तो यहाँ पे ढक्कन लगा दिया है मैंने और इसको लो हीट पे कुक होने देना है। तो ये हमारा Masala matar paneer रेडी हो चुका है। तो एंड में आप इसमें अब हरी धनिया डाल दें, इससे सब्ज़ी का टेस्ट हमारा काफ़ी अच्छा हो जाता है। ग्रेवी आप अपने हिसाब से थिक या पतली रख सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी थिक पसंद है तो आप इसको थोड़ी देर और पकाएँ और अगर आपको थोड़ी ग्रेवी पतली रखनी है तो आप थोड़ा इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप इसको ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे Masala matar paneer रेडी है, आप इसको गरम गरम सर्व करें। और मैं आपसे फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.